दोस्तों आप सभी लोग जो है बिग बैश लीग को कहो अलविदा, क्योंकि 2024 का जो फाइनल मैच खेला जाने वाला है Sydney Sixers versus Brisbane Heat के बीच में, तो इस मैच में अपनी फैंटेसी टीम किस प्रकार से बनाएंगे और दोस्तों यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन किसको कर सकते हैं, batting order, bowling order, pitch report, pitch की कंडीशन, ट्रम्प कार्ड, खिलाड़ी, सब कुछ जानेंगे। अगर आप इस वीडियो को देखेंगे ध्यान से और एंड तक देखेंगे तो आपको यहाँ पे अच्छी यूनिक टीम बनाने का मौका मिलने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे मेरे लेफ्ट हैंड की तरफ से आपको मिल रहे हैं जोश ब्राउन। भाई इतना मुस्कुरा के हो रहा है क्योंकि इसको घमंड है भाई। एस टी आर यानी कि एडिलेड स्ट्राइकर्स टीम को भाई अकेले इस खिलाड़ी ने हरा दिया 140 का स्कोर करके। और आपने देखा था सेमीफाइनल में भाई हमारा जिस हिसाब से प्रेडिक्शन था जो एस टी आर और एच ई ए टीम के बीच में सेमीफाइनल मैच खेला गया था, जोश ब्राउन का भाई मैंने बिल्कुल खुला खुला कह दिया था कि आपको टीम में रखना है। सिलेक्शन कितना था भाई 20 प्लस परसेंट का। अगर जिन भाइयों को भरोसा नहीं हो रहा जाइए मेरी सेमीफाइनल मैच की प्रेडिक्शन वीडियोस देख लीजिए, चैनल पे अभी तक पड़ी हुई है और आपको वहां पे पता चल जाएगा। तो दोस्तों क्या इस प्लेयर के ऊपर हम फिर से नजर रख सकते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं क्या, सब कुछ बात करेंगे। आप लोग धैर्य रखिए, धीरज रखिए, बस दोस्तों वीडियोस को एंड तक देख लीजिए। अगर हम बात करें मैच स्टार्ट कब होगा, 24 जनवरी इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग एक बज के पैंतालीस मिनट, यानी कि दोस्तों दोपहर में। ग्राउंड रहने वाला सिडनी क्रिकेट ग्राउंड। अगर हम बात करें लास्ट 5 इयर्स में दोनों टीम के बीच में जो head to head Big Bash League के मैच खेले गए हैं वो है 13, जिसमें कि सिडनी सिक्सर्स ने 7 विन करें और यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट ने 5 विन करेंगे। देखिए कहीं ना कहीं अगर आप, आपको बता दूं यहाँ पे सिडनी सिक्सर्स के लिए दोस्तों ये होम ग्राउंड रहने वाला सिडनी क्रिकेट ग्राउंड। और अगर हम बात करें ब्रिस्बेन हीट तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये टीम थोड़ा सा हटके खेलेगी, तो भाई हेल्प जो एडवांटेज मिलेगा वो सिडनी सिक्सर्स के टीम को मिलने वाला है। मतलब कि अभी फिलहाल देखते हैं पिच को देखते हुए तो सिडनी सिक्सर्स के पास दोस्तों ज़्यादा चांसेस है, मतलब 100 में से 70% चांस यहाँ पे मैच को विन किए सिडनी सिक्सर्स। बट दोस्तों कहीं ना कहीं जोश ब्राउन के जैसे अगर इस टीम से फिलहाल कुछ ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी निकलते हैं तो भाई जोश ब्राउन वाली टीम यानी कि ब्रिस्बेन हीट को भी आपको हल्के में नहीं लेना होगा। अगेन दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले बैटिंग ऑर्डर के बारे में। ब्रिस्बेन हीट की तरफ से आपको जो ओपनिंग देखने को मिलेगी जोश ब्राउन यहाँ पे और सी वकीम ये ओपनर रहेंगे। उसको यहाँ पे one down Nathan McSweeney, Matt Renshaw, Max Burgess, P Walter, Jamie Peirson और यहाँ पे आपको Mitchell Neser, Xavier Bartlett, Spencer Johnson, Matthew Kuhnemann guys. Again यहाँ पे आपको सिडनी सिक्सर्स की तरफ से जो पॉसिबल प्लेइंग बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा, यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेगा Daniel Hughes, Jay Edwards, Josh Philippe, Moises Henriques, Jordan Silk, Hayden Kerr, Sean Abbott, Ben Dwarshuis, Todd Murphy, Stoke Coffey guys. ठीक है, तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बाकी बात कर लेते हैं यहाँ पे जो आपको दोनों तरफ से बॉलिंग मिल रही है, मतलब कि जो बॉलर्स मिल रहे हैं गाइस, ये ओवर कहाँ कराते हैं गाइस, स्टार्टिंग में और दोस्तों कौन सा बॉलर्स कराता है, डेथ में कौन से बॉलर्स आते हैं, सब कुछ क्लियर कर लेते हैं। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे पिच रिपोर्ट के बारे में और हमारी टीम का कॉम्बिनेशन क्या होगा उसके बारे में दोस्तों थोड़ी सी चर्चा करेंगे। देखिए बात करते हैं यहाँ पे सिडनी सिक्सर्स की तरफ से आपको जो स्टार्टिंग यानी कि पहला ओवर देखने को मिला था जे एडवर्ड्स के द्वारा, फिर आपको दूसरा यहाँ पे सेन एबर्ट, तीसरा फिर जे एडवर्ड्स गाइस।
डेथ की बात करते हैं, अठारह ओवर जो है यहाँ पे बेन ड्वार्शुइस ने कराया था, उन्नीस ओवर हेडन केर, यहाँ पे बीस ओवर दोस्तों शेन एबट। अगेन यहाँ पे बात करते हैं ब्रिस्बेन हीट की तरफ से, तो आपको पहला ओवर मिलेगा मिचेल नेसर और यहाँ पे दूसरा एक्सर बार्टलेट, तीसरा यहाँ पे फिर से मिचेल नेसर कराने वाले गाइस। डेथ की बात करते हैं यहाँ पे अठारहवां ओवर एक्सर बार्टलेट और यहाँ पे उन्नीस ओवर पी वॉल्टर, यहाँ पे नथन एमसी स्वीनी ने रिसेंट करा था बीस ओवर दोस्तों, ठीक है। बट एमसी स्वीनी के ऊपर थोड़ा सा भरोसा कम करके आप यहाँ पे नेसर को फिर से डेथ में रख सकते हैं, जो कि डेथ का ओवर मिचेल नेसर ही कराने वाले। दोस्तों आपको पता है नथन एमसी स्वीनी कहीं ना कहीं पार्ट टाइम के हिसाब से बॉलिंग कराई थी लास्ट के मैचेस में। तो आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिएगा, इस आपके काम में जरूर आने वाला है। बाकी आगे बढ़ते हैं, इस बात करते हैं सिडनी क्रिकेट ग्राउंड के बारे में। दोस्तों यहाँ पे ज्यादा टाइम आपका लूंगा नहीं पिच के बारे में बताते हुए, बाकी दो ही मैच यहाँ पे हमने रखे हैं, जो कि लास्ट मैच है बारह जनवरी दो हज़ार चौबीस का, जो कि सिडनी सिक्सर्स और सिडनी थंडर्स के बीच में खेला गया था। सिडनी सिक्सर्स यहाँ पे पहले बैटिंग करते हुए एक सौ इक्यावन का स्कोर कर रही है। सिडनी थंडर्स दोस्तों यहाँ पे एक सौ बत्तीस पे ऑल आउट हो रही है बीस ओवर में। हालांकि जो पेसर को यहाँ पे विकेट मिली थी ग्यारह, स्पिनर को दोस्तों यहाँ पे पांच विकेट मिली थी। लेकिन यहाँ पे जो एक मैच और है वो है फिलहाल छब्बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस का। सिडनी सिक्सर्स यहाँ पे पहले बैटिंग करते हैं एक सौ चौवन का स्कोर कर रही है। मेलबर्न स्टार्स यहाँ पे एक सौ पचपन बना रही है। बीस ओवर में दोस्तों मैच को विन कर रही है। अगर हम बात करें पेसर बॉल्स को, यहाँ पे दोस्तों नौ विकेट मिलती है और स्पिन बॉल्स को अगर हम बात करें चार विकेट। पेसर बॉलर्स दोस्तों कौन से होते हैं जिनको नहीं पता, जिन भाई को मैं बता देता हूँ, जैसे कि राइट आर्म फास्ट मीडियम, ठीक है, लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, जो ये होते हैं सारे के सारे पेसर में आते हैं। हालांकि स्पिनर जैसे कि leg break, googly, leg break, so left arm orthodox, सारे के सारे दोस्तों जो है स्पिनर में आते हैं। ओके गाइस, एंड फिलहाल देखिए आप बता दूं पिच कंडीशन क्या हो सकती है इस मैच के लिए। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आप ये मैच देखिए तो यहाँ पे क्या होता है, सिडनी सिक्सर्स पहले बैटिंग करते हुए एक सौ इक्यावन का स्कोर कर रही है, यहाँ पे चेस नहीं हो पाया और बाकी अगर हम बात करें यहाँ पे चेस हो गया। तो दोस्तों ये मान के रखिए अगर सिडनी सिक्सर्स यहाँ पे पहले फिर से बैटिंग करती है तो एक सौ इक्यावन या एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर के बीच का आप स्कोर मानिए कि बन सकता है। ओके गाइस, बट यहाँ पे जो ब्रिस्बेन हीट मिल रही है वो टीम चेस करती है, क्योंकि दोस्तों उस टीम के पास जोश ब्राउन जैसे प्लेयर हैं। हालांकि जोश ब्राउन अगर इस मैच में फ्लॉप होता है तो फिर दोस्तों आप बिल्कुल ही ना उम्मीद रहिए कि कुछ अच्छा स्कोर यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट की तरफ से आपको देखने को मिलेगा इस, क्योंकि कहीं ना कहीं सिडनी सिक्सर्स के पास दोस्तों बैटिंग लाइनअप ठीक ठाक है। हालांकि स्कोर यहाँ पे दोनों ग्राउंड पे ठीक ठाक नहीं हुआ। अगर दोस्तों यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट पहले बैटिंग करती है तो फिर भी आपको एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर का स्कोर मान के चलना है। हालांकि वैसे ही जैसे कि पिछले मैच में जोश ब्राउन ने ताबड़तोड़ बैटिंग करी है, अगर वही बैटिंग फॉर्म फिर से वापस आता है तो आप मान लीजिए कहीं ना कहीं दो सौ प्लस का स्कोर बन सकता है। बट दोस्तों वो ना मुमकिन होगा, इंपॉसिबल होगा। बाकी एक सौ सत्तर का स्कोर आप यहाँ पे मान के चलिए कि दोस्तों ये फाइनल मैच है, ठीक है, फाइनल मैच है तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे इतना स्कोर बन सकता है। पेसर को दोस्तों यहाँ पे एडवांटेज है, बट स्पिनर को भी आपको इग्नोर नहीं करना, क्योंकि दोस्तों जो लास्ट के दो मैच है यहाँ पे स्पिनर को भी ठीक ठाक विकेट मिल रही है, तो स्पिनर को भी हम अपनी टीम में लेकर के चलने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। पिच को आप अभी से मानिएगा इस कि पिच बैलेंस्ड रहने वाली, बैट्समैन बॉलर्स आपको दोनों को ही एडवांटेज यहाँ पे देना होगा। ऐसा नहीं है इसके एक्स्ट्रा बैट्समैन रख के चले या एक्स्ट्रा बॉलर्स, ये गलती दोस्तों आपको करना नहीं है।
अब दोस्तों देखिए लास्ट टाइम का जो अपडेट होता है वो Telegram चैनल पर मिलेगा, तो आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। फर्स्ट कमेंट बॉक्स और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक प्रोवाइड कर रखा है, जाइए क्लिक करिए और आ जाइए गाइस। यहाँ पे आपको फाइनल टीम फाइनल अपडेट सब कुछ मिल जाएगा, तो बिल्कुल देर न करते हुए गाइस आप लोग आ जाइए। और ये फाइनल मैच है गाइस, अगर जीतना है भाई, अगर बिग बैश लीग को अलविदा कहना है बहुत बढ़िया तरीके से, तो भाई आ जाइए, विन करवा दूंगा भाई, अच्छा खासा आपका प्रॉफिट होगा अगर आप हेड टू हेड खेलते हैं गाइस। तो आप मान लीजिए गाइस जैसे ही आप Telegram चैनल ज्वाइन करते हैं तो आपका 110% विन हो जाएगा। ग्रैंड लीग के लिए भी दोस्तों हम 110 बेस्ट, बेस्ट देने के लिए कोशिश करते हैं कि अच्छी टीम हम दोस्तों बनाएं। अब यहाँ पे बात करते हैं Sydney Sixers की तरफ से, जो कि दोस्तों ओपनर होते हैं डेनियल हेगेस और फिलहाल जो है जे एडवर्ड्स, <clears throat> जो कि रिसेंट आपको इस प्रकार से फिलहाल जो है बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलता है। अगर हम बात करें डेनियल हेगेस, देखिए दोस्तों ये प्लेयर कहीं ना कहीं हिट करने वाला प्लेयर है। तो मैंने क्या कहा, Sydney Sixers के बाद दोस्तों बैटिंग लाइनअप कहीं ना कहीं बहुत मजबूत है। ओके गाइस, एंड रिसेंट देखिए यहाँ पे इकतालीस चौहत्तर बयालीस। अगर हम बात करें हेड टू हेड सत्रह मैचेस में चार सौ पांच रन है, सत्ताईस का स्कोर निकल के आ रहा है। ग्राउंड पे तैंतीस मैच छह सौ इकतालीस रन चौबीस का स्कोर। तो ये प्लेयर फिर से बेस्ट रहने वाले हैं, ये प्लेयर फिर से बेस्ट रहने वाला है, क्योंकि रिसेंट भी अगर आप मैच देखते हैं तो भाई ये एवरेज रन बनाने वाला प्लेयर है। मतलब सीवीसी का भी आपके पास ऑप्शन है डेनियल हगेस के द्वारा, क्योंकि दोस्तों ओवरऑल देखेंगे तो फर्स्ट इनिंग पच्चीस का एवरेज रहता है, सेकंड इनिंग दोस्तों तीस का स्कोर रहता है। तो दोनों तरफ से ही ये बेस्ट बैट्समैन है। हालांकि सिलेक्शन छिहत्तर परसेंट लोग टीम में रख रहे हैं, मतलब मान लीजिए कि एक बढ़िया पिक है। हालांकि इतना ज़्यादा रिस्की नहीं है कि हम यहाँ पे सीवीसी ना करें, आप सीवीसी करके भी चल सकते हैं, क्योंकि ये भी दोस्तों हिट करने वाला प्लेयर है, लंबी पारी खेल सकता है। हालांकि सेवेंटी प्लस की आप यहाँ पे पारी रिसेंट देख चुके हैं दोस्तों। जे एडवर्ड्स की बात करते हैं, बॉलिंग और बैटिंग दोनों हैं भाई, खास करके ओपनिंग कर रहे हैं तो मैं कहूँगा यार कैप्टन बिल्कुल सेफ रहेंगे, क्योंकि अभी तक क्या था ये जब इनके टीम के जो है ऊपर कुछ प्लेयर थे खेलने के लिए, बैटिंग लाइनअप थोड़ा सा इनका नीचे था, तो क्या था गाइस ये सिर्फ ओनली बॉलिंग ही करा रहे थे। बट आप यहाँ पे ओपनिंग कर रहे हैं भाई, बॉलिंग भी करा रहे हैं, स्टार्टिंग के और डेथ के ओवर तो करा रहे हैं दोस्तों, तो फिर कहीं ना कहीं कैप्टन बिल्कुल सेफ है, ठीक है। जे एडवर्ड्स बिल्कुल सेफ कैप्टन है, बिल्कुल आप करके चल सकते हैं। छियासी परसेंट लोग टीम में रख रहे हैं, हालांकि सीवीसी के लिए बहुत कम लोग ट्राई करेंगे क्योंकि लास्ट के कुछ मैचेस में फ्लॉप थे, बट यहाँ पे ओपनिंग करेंगे तो बिल्कुल आप यहाँ पे इस प्लेयर के ऊपर कैप्टन का भरोसा करके चल सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं जो वन डाउन रहने वाले हैं इस टीम के लिए, वो प्लेयर कौन सा हो सकता है गाइस। यहाँ पे मैंने बताया था आपको जोश फिलिप, जो कि विकेट कीपर है, राइट हैंड बैट्समैन है। देखिए दोस्तों यहाँ पे लास्ट मैच में फ्लॉप है, यहाँ पे बत्तीस सैंतालीस नौ इकतालीस ग्यारह उन्नीस पच्चीस इस प्रकार से इनकी पारी है। बट दोस्तों इस प्लेयर के पास दो चांस हैं, विकेट कीपर है, वहां से भी कुछ कैचेस मिलती हैं तो आपको पॉइंट देगा। और साथ साथ दोस्तों बैटिंग तो आप देख रहे हैं वन डाउन है, हालांकि अच्छी बैटिंग कर सकता है। बाकी अगेन आंकड़े बढ़िया है, तेरह मैच में दो सौ बासठ रन है और यहाँ पे छब्बीस करोड़ स्कोर है गाइस। ग्राउंड पे इकतीस मैच में नौ सौ चौबीस रन तैंतीस करोड़ स्कोर है, मतलब बढ़िया बैट्समैन है। आप टीम में दोस्तों इस प्लेयर को भी रख करके चल सकते हैं। हालांकि दोस्तों जो सामने वाली टीम में रहे उस टीम से विकेट कीपर कौन सा प्लेयर है, क्या उसको हम एडवांटेज दे सकते हैं, ठीक है, वो बात कर लेंगे आगे। बात करते हैं यहाँ पे चौथे नंबर के बैट्समैन मोइसेस हेनरी, जो कि एक दो और पार्ट टाइम के हिसाब से बॉलिंग कराते हैं। बैटिंग तो आपको पता है ताबड़तोड़ बढ़िया हो रही है, तो फिर आपको मोइसेस हेनरी को अपनी टीम में रखना है। देखिए यहाँ पे उनसठ की पारी, छियालीस की पारी, आठ यहाँ पे दोस्तों आठ बाईस, और ये दोस्तों आपको बता दूं अनुभवी प्लेयर है, तो बिल्कुल ये बड़ा मैच है, तो यहाँ पे काफ़ी अहम रोल रहने वाला है मोइसेस हेनरिक का, तो बिल्कुल आपको टॉप फोर तो रखने होंगे। अगर आप जोश फिलिप के ऊपर थोड़ा सा भरोसा नहीं करते तो उससे पहले दोस्तों हम बात करेंगे सामने वाली टीम जो रहेगी उसका विकेट कीपर क्या है, किस नंबर से बैटिंग आ रही है, फिर दोस्तों कहीं ना कहीं उसको रखेंगे तो फिर जोश फिलिप के ऊपर रिस्क ले सकते हैं। हालांकि जोश फिलिप तो फिर नहीं तो टीम में रखने लायक होगा अगर सामने वाली टीम का जो विकेट कीपर है वो नीचे बैटिंग करेगा दोस्तों तो ठीक है। अगेन भी बढ़िया एवरेज इनका और ग्राउंड पर भी ठीक ठाक बैटिंग कर रहे हैं। मोइसेस हेनरिक भी बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपकी टीम में रखने का। बात करते हैं यहाँ पे जो पांचवें नंबर के बैट्समैन है जॉर्डन सिल्क, <clears throat> जो कि दोस्तों आप बता दूं जब हम टॉप ऑर्डर रख रहे हैं टीम में तो फिर दोस्तों यहाँ तक आने का कोई मकसद नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लास्ट में अगर देखिए टॉप ऑर्डर भरोसा करते हैं डेनियल एगेस और जे एडवर्ड्स, जोश फिलिप और उसके साथ दोस्तों मोइसेस हेनरिक के ऊपर, तो दोस्तों कहीं ना कहीं यहाँ तक बैटिंग आने में बहुत देर हो जाएगी और कुछ गेंदें ज़्यादा इनको मिलेगी नहीं, तो फिर दोस्तों उम्मीदें कम कर सकते हैं आप इनके ऊपर, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो फिर लास्ट के मैचेस में कुछ खास ही करके नहीं जा रहे, हालांकि एवरेज रन बनाने वाले प्लेयर है बट उतना भरोसा करना ठीक नहीं होगा। अगर हम बात करें जे डिवाइस की तो आपको पता है बॉलिंग बैटिंग कहीं मिलती है तो कहीं बैटिंग नहीं, कहीं तो बॉलिंग नहीं कुछ, तो फिर ये रिस्की प्लेयर है, बिल्कुल आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। दोनों को ही दोस्तों आप लोग यहाँ पे ड्रॉप करके चल सकते हैं। हालांकि बात करें यहाँ पे हेडन केयर की तो बॉलिंग और बैटिंग दोनों है, बिल्कुल आप टीम में रखेगा बिना सोचे और समझेगा, इस बॉलिंग और बैटिंग दोनों करते हैं। बाकी बात करते हैं यहाँ पे स्टोकॉफी की, जो कि जो कि दोस्तों स्पिनर है। मैंने कहा कि कहीं ना कहीं दोस्तों आपको स्पिनर को भी अपनी टीम में रखना होगा। बाकी देखिए यहाँ पे एक विकेट है, यहाँ पे हाईएस्ट तीन विकेट, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे एक। सिलेक्शन तेईस परसेंट है, ठीक है। अगेन तेरह में बारह विकेट ग्राउंड पे बयालीस में चौवालीस विकेट हैं। दोस्तों मैं आपको यही कहूंगा ग्राउंड पे बढ़िया हेल्प मिल रही है स्पिनर को। इस प्रकार के छोटे प्लेयर को अगर आप अपनी टीम में इस मैच में ट्राई करते हैं फाइनल मैच में, तो भाई ये आपको चौंका सकते हैं, कहीं ना कहीं हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर्स भी बन सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनके पास बिग बैश लीग का अनुभव है। टोटल अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं अस्सी नब्बे प्लस मैचेस ये खेल चुके हैं। तो बिल्कुल मैं कहूंगा कि इस कहीं ना कहीं स्टोकॉफी आपके लिए एक अच्छी चॉइस होगी जब दोस्तों हम यहाँ पे सेवेंटी परसेंट सिडनी सक्सेस को देंगे कि ये टीम मैच को विन करने वाली है। अगेन यहाँ पे सैन एबट की बात कर लेते हैं तो लास्ट मैच लगातार फ्लॉप चल रहे हैं, ठीक है, दो मैचेस में अगेन सत्रह में सत्ताईस विकेटें, ग्राउंड पे सैंतालीस में दोस्तों सत्तर विकेटें हैं, तो कम बैक करना बनता है। बाकी सिलेक्शन यहाँ पे कम हो चुका है, ट्वेंटी वन परसेंट है। स्टोकॉफी और सेन एबट ये दो क्रम दो ट्रम्प कार्ड प्लेयर दोस्तों ऐसे हैं यहाँ पे इस टीम के लिए जो कि कम बैक कर सकते हैं। मतलब इनके ऊपर आप अगर रिस्की टीम बनाते हैं तो रिस्क लेना लायक प्लेयर है, क्योंकि दोस्तों दोनों ही हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर्स। देखिए इनका देखिए चार यहाँ पे तीन दो एक और यहाँ पे दो गइस, और अगेन और वेन्यू भी बढ़िया आंकड़े हैं, ध्यान दीजिएगा। बेन वर्सेस की बात करते हैं, लास्ट में यहाँ पे पांच विकेट है, यहाँ पे दो विकेट, यहाँ पे एक और यहाँ पे एक, यहाँ पे एक। अगेन सोलह में बीस विकेट है ग्राउंड पे, अड़तीस पे पैंतालीस विकेट है, बिल्कुल टीम में रखना है। हालांकि कंसिस्टेंट बॉल्स है, आप सीबीसी का भी रिस्क ले सकते हैं बेन ड्वार्शुइस के ऊपर। और आगे बढ़ लेते हैं, इस बात करते हैं यहाँ पे जो और बॉलर्स रहने वाले इस टीम के लिए आपको मिलने वाले हैं यहाँ पे फिलहाल टोड मुर्फी जो कि स्पिन बॉलर्स हैं। <clears throat> अब यहाँ पे इनका दोस्तों सिलेक्शन कितना छह परसेंट। हालांकि मैं आपको कह दूं कि हेड टू हेड और स्मॉल लीग के तो बढ़िया पिक होंगे, क्योंकि एक आधा विकेट इस मैच में मिलेंगे कि स्पिनर को यहाँ पे दोस्तों हेल्प है। रिसेंट उतना खास है नहीं तो ग्रैंड लीग के लिए तो मैं ज़्यादातर सजेस्ट नहीं करूंगा। हालांकि स्मॉल लीग और हेड टू हेड में आप टीम में इनको ट्राई करके चल सकते हैं। इस अगेन दोस्तों यहाँ पे आपने इस टीम से सिडनी की तरफ से क्या देखा कि कम से कम हमने चार से पाँच छह प्लेयर तो टीम में रखे ही रखेंगे। इस यहाँ पे आपको बेंच मिलेंगे के प्रोटेक्शन जो कि आप लोग देख लीजिए उतना खास फिलहाल बैटिंग और नहीं रहता अगर खेलेंगे तो फिर मैं आपको offer toss update Telegram channel पर बता दूंगा। अब यहाँ पे बात करते हैं जो और प्लेयर है जेम्स वाइंस, जो कि फिलहाल आपको पता है कि खेलने वाले नहीं है। एंड यहाँ पे स्टीवन स्मिथ का भी चांस कम है। बाकी अगेन यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे जोश ब्राउन और यहाँ पे सी वकीम, जो कि ब्रिस्बेन हीट की तरफ से ओपनिंग होती हुई। एंड यहाँ पे बात करते हैं जोश ब्राउन की, तो आपने देखा भाई यहाँ पे कितना अच्छा स्कोर है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मतलब 140 प्लस का स्कोर है, तो आप मान सकते हैं भाई किस हिसाब से बंदा बैटिंग करके चल सकता है। अगेन बात कर लेते हैं कि पांच मैच एक सौ चौवालीस और अट्ठाईस का स्कोर, ग्राउंड पे एक मैच दोस्तों बीस रन की पारी है। टीम में रखने की बात करें, इस बिल्कुल टीम में रखिए, एक ऐसा प्लेयर है जो कि चौंका सकता है खास करके जब टीम पहले बैटिंग कर रही है दोस्तों तब, क्योंकि यहाँ पे देखिए एवरेज कितना है पहले इनिंग में तीस का और सेकंड दोस्तों सत्रह का है। और पहले आ, अभी इसने रन कब बनाए, जब पहले इनिंग ये बैटिंग कर रहा था और मैंने टीम में भी लेकर दिया था। हालांकि आप सिलेक्शन 71% हो गया एक टीम में दोस्तों, तो आप सीबीसी करके चल ही सकते हैं, क्योंकि इस प्लेयर के अंदर उतनी क्षमता है कि अच्छे रन अच्छे हाई स्कोर बना सकता है। क्योंकि दोस्तों अगर आप इसके रिसेंट देखेंगे तो भाई दस के नीचे का एक भी स्कोर आप नहीं बता सकते, इतना बढ़िया खेलता है ये। एंड गाइस आपको कैप्टन वाइस कैप्टन एक टीम में तो ट्राई करना ही होगा। लेकिन यहाँ पे सी टीम की बात करते हैं, लास्ट का मैच इनका सात रन की पारी है। हालांकि दोस्तों बता दूं ये हेड टू बढ़िया खेलता है, मतलब कि दोस्तों टी ट्वेंटी जो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी उसमें दोस्तों इसका प्लस जो है अट्ठाईस प्लस का स्कोर है। तो कहने स्मॉल लीग और हेडवर्ड के लिए ट्राई करेगा। अगर हेडवर्ड स्मॉल लीग टीम बनाते हैं सी वकीम आपके लिए बढ़िया पिक हो जाएगा कि दोस्तों ओपनिंग कर रहा है। बट ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों कहीं ना कहीं रिस्की होगा, क्योंकि बिग बैश लीग का दोस्तों इसने मैच नहीं खेला है। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं नथन एमसी स्वीनी, तो भाई मैंने आपको बताया था मैट रेनशॉ और Nathan MC Sweeney semifinal match में ये दोनों में आपको किसी एक को रखना है, दोनों में कोई एक तो ट्रम्प कार्ड बनेगा, क्योंकि दोस्तों दोनों ही काफ़ी ओल्ड प्लेयर है। हालांकि अगर हम देखेंगे एम सी स्वीनी और मैट रेनशॉ दोनों ही वैसे ही बैटिंग कर रहे हैं। हालांकि एम सी स्वीनी कहीं ना कहीं स्पेल भी करा रहे हैं। बाकी अगर बात करें टीम में रखेंगी तो फिर से दोस्तों आपको दो में किसी एक को ही रखना है। एम सी स्वीनी के बाद देखिए थोड़ा सा ऑप्शन है कि मतलब ये प्लेयर क्या है कि बैटिंग भी कर लेगा, यहाँ पे हाईएस्ट तिहत्तर की पारी भी बना चुका है, खेल चुका है। हालांकि मैट रेनशॉ की बात करते हैं तो इसने कुछ खास अभी तक किया नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं नथन एमसी स्वीनी को आप थोड़ा सा रिस्क कर सकते हैं अपनी टीम में, बॉलिंग भी करा रहा है, आप देख रहे हैं डेथ में इसने विकेट भी निकाली थी। ठीक है तो कहीं ना कहीं एमसी स्वीनी के चांस होंगे हमारी टीम में। रेनशॉ एक ऐसा प्लेयर होगा जो कि चौंका सकता है, अच्छा खेलता है, बट उसको कहीं ना कहीं भाई बैटिंग बहुत लेट आती है, मुझे लग रहा है कि यार कम बैक कर सकता है इस फाइनल मैच में। मैक्स बर्न की बात करते हैं, अच्छा प्लेयर है, बट दोस्तों नीचे बैटिंग कर रहा है तो इसलिए थोड़ा सा मैं रिस्की समझूंगा। हालांकि स्मॉल लीग के लिए ही बेस्ट होगा, ग्रैंड लीग से आप ड्रॉप करके चलेगा। पी वॉल्टर भाई सेफ प्लेयर है, मतलब कि टीम में रखना है, सीबीसी भी आप ट्राई करके चल सकते हैं। देखिए यहाँ पे जीरो प्लस एक, यहाँ पे जीरो प्लस दो, नौ प्लस एक, दो प्लस दो, ठीक है। कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करने लायक प्लेयर है, हालांकि आपको रखना ही रखना है, और कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक भी आपके पास है। गेंद दोस्तों यहाँ पे मिलने वाले मिचेल नेसर, जो कि बढ़िया भाई आपको पता है कि अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे हैं। यहाँ पे देखिए छः जीरो, छः प्लस दो, छः प्लस दो, बट लास्ट मैच आपने देखा कोई भाई विकेट नहीं है। लेकिन यहाँ पे जेमी पियर्सन जो कि विकेट कीपर है, मैंने कहा था जोश फिलिप को आप जब ड्रॉप करेंगे जब सामने वाली टीम में जो विकेट कीपर मिल रहे हैं उनका बैटिंग ऑर्डर देखेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे जेमी पियर्सन का बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है, तो बिल्कुल मैं कहूँगा इसको ड्रॉप कर दीजिएगा, आप जोश फिलिप को ही अपनी टीम में रख लीजिएगा। मदद करती है यहाँ पे मिचेल नेसर, देखिए लास्ट मैच आपने देखा कुछ खास नहीं चल रहा है, लेकिन यहाँ पे बारह में सत्रह विकेट है, ग्राउंड पे तीन में पांच विकेट है, हेल्प है। तो बिल्कुल मैं फिर से कहूँगा पी वॉल्टर मिचेल नेसर का आप कॉम्बिनेशन कर लीजिएगा एक टीम में, बेस्ट आपके लिए पिक होंगे। और बाकी मैंने सामने टीम में आपको बताई है कि हिसाब से आपको सीवीसी का ऑप्शन रखना, जैसे जे एडवार्ड्स हो गए, जोश ब्राउन बेस्ट टीम के लिए बढ़िया पिक है। मतलब तीन चार से पांच प्लेयर मैंने आपको बताया जो कि कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपके बेस्ट होने वाले गाइस। स्पेशल जॉनसन की बात करते हैं भाई, लगातार विकेट है, बिल्कुल आपको टीम में रखना है, डेथ का बॉलर है। और साथ ही दोस्तों आपको स्टार्टिंग में और मिलते हैं, मिडिल में मिलते हैं, मतलब ये आपको हर जगह मिल जाएगा, तो बिल्कुल आपके लिए बेस्ट है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। एक भी बढ़िया आंकड़े, तीन में दोस्तों पांच विकेट ग्राउंड पे, एक में तीन विकेट, मतलब बेस्ट पिक है, आपको टीम में रखकर चल रहा है। एक सौ की बात करें, कंसिस्टेंट बॉल से एक विकेट तो मिलेगा ही मिलेगा, हालांकि अगेन आंकड़े ठीक नहीं है, सात में चार ग्राउंड पे दोस्तों दो में दो विकेट, बट टीम में तो रखना ही होगा क्योंकि यहाँ पे हाईएस्ट विकेट भी निकाल चुके हैं। दोनों ही बॉलर दोस्तों आप रख लीजिएगा ब्रिस्बेन हीट की तरफ से। और फिलहाल दोस्तों आगे बढ़ लेते हैं, बात करते हैं यहाँ पे फिलहाल जो आपको मिलेगा मैथ्यू कुहनेमैन जो कि स्पिनर है, और अगेन छह में पांच ग्राउंड पे दोस्तों दो में तीन, तो विकेट मिलेगी भले ही एक मिले। स्मॉल लीग हेड के लिए दोस्तों आप इस प्लेयर को भी ट्राई कर सकते हैं, ग्रैंड लीग के लिए कहीं ना कहीं रिस्की होगा दोस्तों, ठीक है, ग्रैंड लीग में आप ट्राई मत करिएगा। बाकी यहाँ पे बेंच रहने वाले मिचेल स्वेप्सन, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं इस हिसाब से इनका रिकॉर्ड है। और फिलहाल आगे बढ़ते हैं, आप बात करते हैं यहाँ पे जो आपकी टीम निकल के आ रही है, मतलब जो हमने कॉम्बिनेशन किया गया वो क्या होने वाला है। बेंच देख लीजिए, Marnus Labuschagne, Sam Billings, okay and फिलहाल चांसेस इनके कम है। हाँ जी दोस्तों, अभी फिलहाल के लिए मैं जो टीम का प्रीव्यू रहने वाला है, एक टीम दोस्तों यहाँ पे शो कर रहा हूँ जो कि जेड वार्ड्स और पी वॉल्टर, क्योंकि दोस्तों बैटिंग कर रहे हैं दोनों और बॉलिंग भी कर रहे हैं, तो इनका कॉम्बिनेशन मैंने किया है। बाकी पी वॉल्टर, मिचेल नेसर हो गए, जोश ब्राउन हो गए, एंड साथ ही दोस्तों आपको बेन ड्वार्शुइस के बारे में बताया है और स्पेंसर जॉनसन हो गए, इस प्रकार के जो प्लेयर हो गए। कम से कम दोस्तों इस मैच में हम तीन टीम बनाएंगे ग्रैंड लीग की, काफ़ी बढ़िया टीमें होंगी। और दोस्तों अगर आप हेड टू हेड खेलते हैं तो बिल्कुल आपको कहूँगा Telegram चैनल पर आ जाइए भाई। लॉस अगर आप करा चुके हैं अपना इधर उधर जा करके, बिल्कुल कहूँगा कि आप लॉस कवर कर सकते हैं हेड टू हेड टीमों से दोस्तों, जो मेरी टीमें होती है Telegram चैनल पर दोस्तों, ठीक है। बट पूरी कोशिश करते हैं कि ग्रैंड लीग मेगा लीग में भी अच्छा करें, अच्छा कर रहे हैं दोस्तों। बिल्कुल यहाँ पे ये फाइनल मैच है, यहाँ पे दोस्तों हम अच्छा प्रॉफिट लेने वाले हैं। ज्वाइन कर लीजिए आप लोग Telegram चैनल, कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर रखा है, जाइए फटाफट आप लोग ज्वाइन करिए। चलिए दोस्तों मिलेंगे नई वीडियो में, जय हिंद जय भारत।